हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में हम bpsc mains का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक, bpsc mains के जीएस पेपर टू में बिहार में आपदा प्रबंधन, ये इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जिसे कि हर साल मेंस में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है। कभी बाढ़ को लेकर, कभी सूखा को लेकर, कभी भूकंप को लेकर, तो आपदा प्रबंधन से रिलेटेड सवाल हर मेंस में लगभग पूछे ही जाते हैं। तो इसी टॉपिक को हम इस वीडियो में आज डिस्कस करेंगे कि बिहार में आपदा प्रबंधन और उसके बाद जो बिहार का बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण है उसका क्या कार्य है, वो क्या क्या कार्य करता है बिहार को आपदा से बचाने के लिए। तो लगभग इसमें बिहार में जितने भी तरह के आपदा पाए जाते हैं उन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे फ्लड हो गया, सूखा हो गया, भूकंप हो गया या और भी कई तरीके के आपदा आते हैं बिहार पे, इन सभी को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ताकि एक आपको आइडिया मिल जाए कि किस तरह के आपदा बिहार में आते हैं और किस किस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो फिर उसके बाद अलग-अलग वीडियो में हम बाढ़ और सूखा ये सबको करेंगे, लेकिन इस वीडियो में हम जितने भी आपदा हैं बिहार में जो भी देखे गए हैं उनका डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले देखेंगे इस वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे मेनली। तो इसमें हम पढ़ेंगे डिजास्टर मैनेजमेंट इन बिहार, यानी कि बिहार में आपदा प्रबंधन। उसके बाद हम पढ़ेंगे फ्लड के बारे में, फ्लड के बारे में यानी कि बाढ़ और अर्थक्वेक यानी कि भूकंप, ड्रॉट यानी कि सूखा और अदर हैजर्ड्स यानी कि कुछ अन्य खतरे भी हैं जो कि बिहार में देखने को मिलता है। और उसके बाद है initiatives of BSDMA towards making disaster resilient Bihar, यानी कि क्या बिहार को आपदा रोधी बनाने के लिए BSDMA यानी कि Bihar state disaster management authority का क्या कार्य है, इनके तरफ से क्या पहल किया जाता है बिहार को आपदा से बचा बचाने के लिए। तो मुख्य रूप से इसमें यह है कि बिहार में कितने प्रकार के आपदा पाए जाते हैं और बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण क्या क्या कार्य करती है उन आपदाओं से लोगों को बाहर निकालने के लिए, इनके द्वारा क्या क्या पहल किया गया है। डिजास्टर मैनेजमेंट इन बिहार यानी कि बिहार में आपदा प्रबंधन। The state of Bihar which is prone to several disaster, यानी कि बिहार राज्य जो कि कई आपदाओं से ग्रस्त है, need a multi disciplinary strategy to dealing with disaster, यानी कि कई आपदाओं से जो बिहार है वो ग्रस्त रहता है और इन आपदाओं से निपटने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत है, तो बहु अनुशासा अनुशासनात्मक रणनीति की आवश्यकता है, which necessitates the cooperation of numerous stakeholders, यानी कि बहुत सारे रणनीति की आवश्यकता है बिहार को आपदाओं से निपटने के लिए। कई तरह की आपदाएं आती हैं बिहार में और इनसे निपटने के लिए एक बहु अनुशासनात्मक रणनीति की आवश्यकता है जिसमें कई हितधारक हितधारकों के सहयोग की आवश्यकता है। It necessitates a constant and integrated process of planning, organizing, coordinating and implementing action for risk prevention, risk mitigation, disaster preparedness, response, rehabilitation and reconstruction. Some of the prominent disasters and their impact are, यानी कि इस जोखिम की रोकथाम के लिए किस किस चीज़ों की ज़रूरत है, तो जोखिम न्यूनीकरण, आपदा की तैयारी, प्रतिक्रिया यानी कि जो आपदा आता है उसके प्रति आप क्या क्या आपकी प्रतिक्रिया होती है, पुनर्वास यानी कि जो लोग लोगों का आवास खत्म हो जाता है आपदाओं के कारण उनको पुनर् पुनरावास की उनके लिए सुविधा बनाना, पुनर्निर्माण जिन पुनर्निर्माण के लिए नियोजन, आयोजन, समन्वय और कार्यों को लागू करने की एक निरंतर और एकीकृत प्रक्रिया की आवश्यकता है। कुछ प्रमुख आपदाएं और उनके प्रभाव इस प्रकार है। बिहार में कुछ प्रमुख जो आपदाएं हैं और उनके क्या प्रकार हैं हम आगे देखेंगे। तो सबसे पहले है फ्लड के बारे में जानते हैं। The geography of Bihar is defined by a number of perennial and non perennial rivers, यानी कि बिहार का जो भूगोल है उसमें कई तरह के पेरेनियल और नॉन पेरेनियल रिवर यानी कि वैसी नदियाँ जो सालों भर बहती हैं और वैसी नदियाँ जिनमें कि सिर्फ बरसात के दिनों में ही ज़्यादा पानी देखने को मिलता है। तो बिहार की जो भूगोल है वो कई बारहमासी या गैर बारहमासी नदियों द्वारा परिभाषित किया गया है। The majority of which originate in Nepal and are known to transport large amount of silt that are eventually deposited on the plains of Bihar. यानी कि ये जो नदियां हैं जो कि पेरेनियल नदियां हैं यानी कि जो बारहमासी नदियां हैं, सालों भर इनमें पानी रहता है, तो ये कहाँ से लगभग अधिकांश नदियां जो हैं ये हिमालय से उत्पन्न होती हैं, हिमालय के नेपाल में ये नेपाल देश से उत्पन्न होती हैं और बड़ी मात्रा में अपने साथ सिल्ट लाती हैं यानी कि गाद लाती हैं, जिसके परि, गाद के परिवहन के लिए ये नदियाँ जानी जाती हैं। जो कि क्या होता है कि अंततः क्या होता है, इन नदियों के द्वारा जो सिल्ट लाया जाता है वो क्या होता है कि बिहार के मैदानी इलाकों में जमा हो जाती है। The majority of rainfall in this region occurs during the three months of monsoon, when river flow can surge up to by 50 times, producing floods in Bihar. और इस क्षेत्र में यानी कि जो मैदानी इलाका है बिहार का, इस क्षेत्र में जो अधिकांश वर्षा होती है वो मानसून के तीन महीनों के दौरान होती है। और जब मानसून होती है उस समय ये जो नदियां हैं इनका जो प्रवाह है वो लगभग पचास गुना तक बढ़ जाता है और इससे क्या होता है कि बिहार में बाढ़ की समस्या आ जाती है। An estimated 73% of Bihar's total land area is vulnerable to flooding out of a total area of 94,163 square kilometer. यानी कि बिहार का जो कुल भूमि क्षेत्र है उसका अनुमानित तिहत्तर प्रतिशत है वो क्या है, वो कुल क्षेत्रफल के तिहत्तर प्रतिशत जो है वो बाढ़ की चपेट में है। यानी कि चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर अगर बिहार का एरिया है तो उसमें से अड़सठ हज़ार आठ सौ लगभग वर्ग किलोमीटर का जो क्षेत्र है, लगभग तिहत्तर प्रतिशत का जो बिहार का क्षेत्र है वो क्या है, वो बाढ़ से ग्रसित है। Annual flooding in Bihar accounts for thirty to forty percent of the flood damages in India, with the state of Bihar accounting for 22.1% of the entire flood affected population in India. यानी कि बिहार में जो वार्षिक बाढ़ है वो भारत में जितना भी बाढ़ आता है तो 30 से 40 प्रतिशत जो क्षति होता है वो पूरे देश के बाढ़ का जो 30 से 40 प्रतिशत जो क्षति होता है वो अकेले बिहार में ही होता है।
Bihar most flood prone and flood prone district include 28 district, यानी कि बिहार के सबसे अधिक बाढ़ संभावित और बाढ़ प्रभावित जो जिले हैं उनकी संख्या कितनी है, 28 है। टोटल बिहार में 38 जिले हैं और उन 38 में से 28 जिले जो हैं वो बाढ़ से ही ग्रसित हैं। तो ये, अ, क्या हो गया, ये बाढ़ का, अ, डिस्क्रिप्शन हो गया कि बिहार में बाढ़ किस प्रकार की आपदा है, कितनी भयावह आपदा है बिहार के लिए। दूसरा जो आपदा है बिहार का वो है अर्थक्वेक, यानी कि भूकंप से रिलेटेड है। तो Bihar is positioned in high seismic zones along the Bihar Nepal border on the boundary of the tectonic plate, merging the Himalayan tectonic plate with six sub surface fault line flowing in four direction towards the Gangetic plain. यानी कि बिहार क्या है, तो बिहार नेपाल, अ, सीमा के साथ एक उच्च भूकंपीय क्षेत्र में स्थित है। तो बिहार है जो उच्च भूकंपीय क्षेत्र में स्थित है और जो हिमालयन, अ, हिमालयी टेक्टोनिक प्लेट है इसको विलय करने वाली टेक्टोनिक प्लेट की सीमा पर छह उ-, उप सतह फॉल्ट रेखाएँ जो है वो गंगा के मैदान की चारों दिशाओं में बहती हैं। The Vulnerability Atlas of India classifies major area of state as seismic zones 4 and 5, indicating considerable earthquake vulnerability. यानी कि भारत का जो, अ, एटलस है, सुभेद्यता एटलस, वो राज्य के प्रमुख क्षेत्रों को भूकंपीय क्षेत्र 4 और 5 के रूप में वर्गीकृत करता है। तो भारत का जो एटलस है वो, अ, बिहार राज्य के भूकंपीय क्षेत्र को 4 और 5 के, अ, जोन 4 और जोन 5 के तरह इसे डिवाइड किया गया है। और ये जो जोन है ये भूकंप की काफ़ी संवेदनशीलता को दर्शाता है। जोन 4 और जोन 5 जो है ये भूकंप की काफ़ी संवेदनशीलता को दर्शाता है। और बिहार, अ, की जो भूमि है, बि-, कुल मिलाकर अगर देखें तो बिहार की कुल भूमि का 15.2% जो क्षेत्र है वो, अ, जोन 5 के रूप में वर्गीकृत है। यानी कि, अ, जो बिहार 15.2% of Bihar total land is classed as zone 5, whereas 63.7% of Bihar total land is classed as zone 4। यानी कि 15.2% जो क्षेत्र है वो जोन 5 के रूप में वर्गीकृत किया गया है बिहार का, और तिरसठ पॉइंट सात, अ, सात प्रतिशत जो क्षेत्र है वो जोन 4 के रूप में वर्गीकृत किया गया है। तो काफ़ी संवेदनशील क्षेत्र बनाए गए हैं बिहार में, अ, अ, भूकंप को लेकर, अर्थक्वेक को ले-, को लेकर। 8 districts are in seismic zone 5, 24 are in seismic zone 4 and 6 are in seismic zone 3। यानी कि 8 जिले जो हैं वो जोन 5 में आते हैं, 24 जिले जोन 4 में आते हैं और 6 जिले जो हैं वो जोन 3 में आते हैं। With majority of district falling into multiple seismic zones. इनमें से और यानी कि ये तो जिले हैं, अलग-अलग नंबर दिया गया है कि 24 जिले सिस्मिक 4 में आते हैं, 6 जिले जो हैं सिस्मिक जोन 3 में आते हैं, लेकिन कई जिले ऐसे भी हैं जो कि मल्टीपल सिस्मिक जोन में आते हैं, यानी कि वो जोन 4 में भी आएँगे, 5 में भी आएँगे, 6 में भी आएँगे, 3 में भी आएँगे। तो ऐसे भी कई जिले हैं। Major earthquakes have struck the plates in the state in the past. The worst was the 1934 earthquake which killed over 10,000 people, followed by 1988 earthquake.
तो अगर देखें तो पूर्व में राज्य में बहुत बड़े भूकंप आए हैं और उसमें से 1934 का जो भूकंप है वो काफ़ी दर्दनाक भूकंप था, काफ़ी सबसे ख़राब भूकंप उसे माना जाता है, जिसमें कि लगभग दस हज़ार लोगों लोगों की मृत्यु हो गई थी। उसके बाद जो भूकंप है वो उन्नीस सौ अट्ठासी में भी एक वर्स्ट भूकंप बिहार में देखने को मिला था। तो उन्नीस सौ चौंतीस का भूकंप के बारे में इसमें जिक्र किया गया है और बताया गया है कि कितना प्रतिशत बिहार का क्षेत्र किस जोन में आता है और कई भी ऐसे भी ज़िले हैं जो कि मल्टीपल सिस्मिक जोन्स में आते हैं। तो यह भूकंप को लेकर है बिहार के बारे में। अब आते हैं सूखा, जो कि बिहार का एक आपदा है, ये भी सूखा। बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो सूखा से ग्रस्त हैं। पूरा बिहार राज्य लगभग देखें तो सूखे की चपेट में हर साल देखने को सूखा और बाढ़ यहाँ की एक बहुत ही खराब आपदा माना जाता है और बहुत ही खराब आपदा भी है। Thus Bihar environment is favourable for development of a variety of crop. The state agriculture reliant on monsoon behaviour and rainfall distribution. यानी कि जो बिहार का वातावरण है वो विभिन्न प्रकार की फसलों के विकास के लिए अनुकूल है और राज्य की जो कृषि है ये किस पर निर्भर करता है, तो ये मानसून पर निर्भर करता है और वर्षा के वितरण पर निर्भर करता है। Although the state's average rainfall is 1120 millimeter, there are significant dist-, uh, differences in rainfall across the state. यानी कि राज्य की जो औसत वर्षा है वो लगभग 1120 मिलीमीटर है, लेकिन राज्य में वर्षा, राज्य भर में जो वर्षा का जो डिस्ट्रीब्यूशन है, जो वर्षा का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया अलग-अलग जिलों में जो औसत वर्षा है ये अलग-अलग है, यानी कि महत्वपूर्ण इसमें अंतर देखने को मिलता है। As a result of climate change, a large portion of state is becoming increasingly prone to drought. और जलवायु में परिवर्तन के परिणाम स्वरूप क्या हो रहा है कि राज्य का एक बड़ा हिस्सा जो है वो तेजी से सूखे की चपेट में आ रहा है। यानी कि औसत वर्षा बिहार का तो 1120 मिलीमीटर है, लेकिन सभी जिले में ऐसी वर्षा नहीं होती है, अलग-अलग बहुत ज़्यादा अंतर देखने को मिलता है। किसी जिले में बहुत ज़्यादा वर्षा मिलने की देखने को, किसी जिले में बहुत ही कम वर्षा देखने को मिलेगी। और जलवायु परिवर्तन के कारण जो बिहार का बिहार राज्य जो है वो तेजी से सूखे की चपेट में आ रहा है। Most of Bihar, particularly North Bihar, which is prone to flood, is experiencing uh, drought due to lack of adequate rainfall. Bihar south and southwest regions are uh, particularly prone to drought, with severe droughts occurring frequently. यदि यानी कि अधिकांश जो बिहार है, विशेष रूप से उत्तर बिहार जो कि बाढ़ से ग्रस्त है, पर्याप्त वर्षा की कमी के कारण यह सूखे का सामना कर रहा है। और बिहार का जो दक्षिण और दक्षिण पश्चिम क्षेत्र है ये विशेष रूप से सूखे की चपेट में आता है, जहाँ की अक्सर भयंकर सूखा देखने को मिलता है। यानी कि बिहार का जो नॉर्थ पार्ट है यहाँ पे बाढ़ तो देखने को मिलता है, लेकिन वहाँ पे अच्छी बारिश नहीं हो पाती, तो वहाँ एक तरह से सूखा हो गया। और बिहार का जो दक्षिण और दक्षिण पश्चिम क्षेत्र है ये तो पूरी तरह से सूखे की चपेट में ही और भयंकर सूखा भी यहाँ पे देखने को मिलता है।
दूसरा है अब अदर हैजर्ड्स, यानी कि और भी कई तरह के आपदाएं हैं बिहार में जो कि देखने को मिलता है। मुख्य रूप से हमने बाढ़, सूखा और भूकंप देखा, और भी कई तरह के आपदाएं हैं बिहार के, वो जानते हैं। Aside from the aforementioned dangers, the state is vulnerable to cold and heat waves, cyclonic storms, and other human-caused hazards such as fire, epidemics, road boat accidents, stampedes and so on. यानी कि उपरोक्त खतरों के अलावा राज्य में ठंड और गर्मी के लहरों, चक्रवाती तूफान और आग, महामारी, सड़क या नाव दुर्घटना, भगदड़ आदि आदि जैसे अन्य मानव जनित खतरों की चपेट में बिहार देखने को मिलता है। Fires are primarily local in nature yet can have a significant influence on villages. यानी कि आग जो है मुख्य रूप से स्थानीय प्रकृति की होती है, फिर भी गांव पर यह महत्वपूर्ण प्रभाव डाल सकते हैं। कभी कई कई बार होता है कि गांव के गांव साफ हो जाते हैं आग के चपेट में आने से, तो आग भी जो है इसे भी आप भयंकर ही खतरा मान सकते हैं एक सिंगल प्लेस के। यद्यपि कि ये लोकल होता है, स्थानीय किसी जगह पे आग लग गई, लेकिन फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा क्षति पहुंचाता है। Because the bulk of uh, kacha houses have thatched roofs and timber structures, flames on, from the traditional stoves spread quickly during summer months when winds are strong, causing destruction to entire communities. तो क्योंकि अगर देखें तो बिहार का अधिकांश जो घर है वो कच्चे कच्चा मकान है। तो यहाँ पे क्या होता है कि घर की जो छत है, छप्पर पर क्या होता है कि लकड़ी के ढांचे से इसका निर्माण किया जाता है। और जब हवाएं तेज रहती हैं तो क्या होता है, चूल्हे का आग जो है वो लकड़ी में कभी-कभी पकड़ लेता है और आग की लपटें जो गर्मी के महीनों में क्या होता है तेज़ी से फैलता है और इस वजह से क्या होता है पूरे कम्युनिटी को आग से नुकसान देखने को मिलता है, कभी-कभी पूरे कम्युनिटी में डिस्ट्रक्शन देखने को मिलता है। अब है initiatives of BSDMA, यानी कि बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का बिहार में रोकथाम करने के लिए, आपदा रोधी बनाने की दिशा में BSDMA की क्या पहल है, यानी कि बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का क्या पहल किया गया है इनके द्वारा। Despite the fact that the state is multi-hazard prone, it has been working to improve catastrophe resilience, यानी कि इस तथ्य के बावजूद कि राज्य बहुत जोखिम प्रवण है, यह आपदा के प्रति प्रतिरोधक क्षमता में सुधार करने के लिए काम कर रहा है। यानी कि बहुत सारे वर्क किए जा रहे हैं ताकि आपदा के प्रति सुधार किया जा सके। The Bihar State Disaster Management Authority BSDMA has work has been working with the government of Bihar Disaster Management Department to raise awareness and create capacity among various stakeholders and the impacted community. यानी कि बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण जो है ये विभिन्न हितधारकों के साथ मिलकर प्रभावित समुदाय जो है जिस क्षेत्र में इस तरह की आपदाएं देखने को मिलती है तो इन लोगों के बीच ये जागरूकता बढ़ाने के लिए और जागरूकता बढ़ाने और उनके बीच इन आपदाओं को सहन करने के लिए ऐसी क्षमता पैदा करने के लिए बिहार सरकार के आपदा प्रबंधन के साथ मिलकर जो है बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण जो है ये काम कर रहा है।
The BSDMA has placed a strong emphasis on structural and non-structural system strengthening in order to reduce disaster risk and minimize their effect. यानी कि जो BSDMA है ये आपदा जोखिम को कम करने के लिए और उनके प्रभावों को कम करने के लिए क्या कर रहा है, तो ये संरचनात्मक और गैर संरचनात्मक संरचनात्मक प्रणाली को मजबूत करने पर इसके द्वारा BSDMA बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के द्वारा इस पर जोर दिया जा रहा है। Some important works are a safety weeks, earthquake safety, fire safety and flood safety, stakeholder training, safe school program, safe construction norms, a free earthquake safety clinic and center, and widespread distribution of IEC materials among other things. तो ये क्या किया जा रहा है कि BSDMA के द्वारा ये कुछ महत्वपूर्ण कार्य किए जा रहे हैं, जैसे कि सुरक्षा सप्ताह ले लाया गया है, जैसे सड़क सुरक्षा सप्ताह, भूकंप सुरक्षा सप्ताह, अग्नि सुरक्षा सप्ताह और बाढ़ सुरक्षा सप्ताह। और कई भी जैसे कई हितधारक हैं प्रशिक्षण यानी कि स्टेक होल्डर्स के द्वारा ट्रेनिंग दिया जा रहा है, सुरक्षित स्कूल कार्यक्रम, सुरक्षित निर्माण मानदंड बनाए जा रहे हैं, एक भूकंप सुरक्षा मुफ्त क्लिनिक और केंद्र का निर्माण करने के लिए भी जोर दिया जा रहा है और IEC सामग्री का भी व्यापक वितरण किया जा रहा है। यानी कि IEC का मतलब क्या हो गया, इंफॉर्मेशन इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन से रिलेटेड चीज़ें भी लोगों के बीच प्रोवाइड कराई जा रही हैं ताकि जो है इन खतरों को कम किया जा सके, लोगों को जागरूक किया जा सके। तो ये बिहार में आपदा प्रबंधन को लेकर BSDMA की क्या पहल है, इनके द्वारा क्या कार्य किए गए हैं और बिहार में किस किस प्रकार की आपदा को देखा जाता है, किस इस प्रकार की आपदाएं हैं बिहार में, इनके बारे में हम इसने हमने इस वीडियो में पढ़ा। अब अलग-अलग वीडियो में हम अलग-अलग आपदाओं के बारे में पढ़ेंगे, जैसे फ्लड को एक सेपरेट वीडियो में हम देखेंगे कि फ्लड से फ्लड की बिहार में क्या स्थिति है, फ्लड से बिहार किस तरह प्रभावित होता है, सूखा से बिहार किस तरह प्रभावित होता है, तो इन सभी को हम अलग-अलग डिस्कस कर लेंगे। ये एक तरह से डिजास्टर मैनेजमेंट में, आपदा प्रबंधन में किस किस प्रकार की आपदाएं हैं बिहार में और बिहार में BSDMA की क्या पहल है, इनके बारे में देखा। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।